अगर आप भी दूसरे के WhatsApp स्टेटस को डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर डिलेटेड मैसेज को देखना चाहते हैं तो इस वेडियो को पूरा देखें तो गाइज सबसे पहले आपको एक अप्लेकेशन इस्टॉल करना परेगा तो आपको प्लेक्स्टोर पर जाके डबलू एम आर को टाइप करना है तो आप देख सकते हैं आपको कुछ इस टैप से एक अप्लेकेशन दिखाई देगा उसको इस्टॉल कर लेना है इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको ओपन पर क्लिक करना है देन एक्सेप्ट देन नेक् देन अलाओ अप्लेकेशन एन क्लिक अन अलाओ देन अगें नेक्स एंड टेक तो गाइज आप देख सकते हैं यहां पर आपको कुछ इस टैप का इंटरफेस लिखाई देगा तो गाइज यहां से आप वाट्सप का श्रटस जो डाउलोड कर सकते हैं तो यहां पर आपको ट्रट करेंगे तो पर अपन हो जागा उसके बाद यहां पर डाउलोड का ओप्शन दिखाई देगा इसके आपको क्लिक कर लेना है तो आपको अपको अपने डूसरे फोन से इस फोन पर वाट्सप मेसेज करेंगे तो वाट्सप आपन कर लेते हैं तो गाईस यहां पर मैं हैलो मेसेज करता हूं कुंग एक सेंड तो आप देख सकते हैं यहां पेडवल्टिक लग चुका है मतलब मेसेज चला गया है हुआ तो आप देख चाहले हमारे फोलीड खुल चुल रखले मदरूश कर देख ही पर आयाँ सेथ भी आप्ने सेघंट करेंगे सब्सक्राइब हो टिलेट कर तेाफंड है को अदेख से ही आपके मेसेज होता है एक नोरफिक्षर ना हुए रहे आपार करेंगे अघ्र देख सकते जो कर रहा है सब्सक्राइब दूसरे फोन सेmus एक श्तिकर को सेंड करते हैं यहां पर देख सकते नत्सक्राइब पर में उपित। आप देख्षाएब हमारे लुटे हुष दूसरे बाइब अपर लिट हो चुका तो गाइस आप देख सकते हैं एक नोटिफिकेशन वो कि आउपड में उस अपलिकेशन फॉर्म में उपन करना है तो आप यहां पर देख सकते हैं हमारा जुमारा यहां पर आख चुका तो गाइस डिटेट स्टिकर को देखने के लिए बीच वाले आप्शन क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं पर स्टिकर कर रहा है या फिर इमेज जो आएगा यहां पर बीच वाले आप्शन पर सो करेगा तो गाइस अगर आपको कुछ और डिटेल में जानना हो तो निचे कमेंट वाक्स में कमेंट करें